आपको नए साल की बहुत बहुत चुब काम नाए दोस्तों हर साल हम न्यू येर पर resolutions तो बहुत करते हैं अगर उनको पूरा नहीं कर पाते अब आप जो कहानी सुनने जा रहे हैं उसको सुनने के बाद आप किसी भी बड़ी से बड़ी बैड हैबिट को बड़ी असानी से छोड़ देंगे ये एक सची कहानी है घंचाम की जिसको सिगरेट पीने की आदत थी और वो उससे बहुत परिशान था उसने कई डॉक्टरों को दिखाया, मेडिसन्स खाई अपने आप से कई वादे किये और कुछ हफतों तक उसने सिगरेट छोड़ी भी, मगर फिर दुबारा चालू कर दी मगर एक दिन उसके साथ एक ऐसी घटना हुई, जिसने एक ही पल में उसकी सिगरेट पीने की बुरी आदत को हमेशा हमेशा के लिए खतम कर दिया एक दिन सिगरेट पीते टाई, उसकी छोटी बेटी उसके पास आई, और उसने उसके मूँ से सिगरेट निकाल कर खिर्की से बाहर फैन दी यह देखकर घंशाम को बहुत गुसा आया, और उसने अपनी बेटी को डांटा, तुमने ऐसा क्यूं किया? मगर इस पर वो बोली यह तुमने क्या किया? तुमने मेरी सिगरेट बाहर क्यों फैक दी? आज मेरी टीचर ने बताया कि जो लोग सिगरेट बीते हैं, वो लोग जादर नहीं जी पाते हैं और मैं चाहती हूँ कि आप मेरी शादी में ज़र दूर हैं, क्योंकि मैं आपके विगर शादी नहीं कर पाऊंगी ये बोलकर उसकी बेटी तो चले गई, उसको तो शादी का मतलब भी ना पता हो, मगर गजशाम को उसकी बेटी के इन शब्दों ने जन्जोल कर रख दिया उसकी बेटी के वाकियों ने उसको इतनी emotional pain दी, कि वो imagine ही नहीं कर पाया, कि वो अपनी बेटी की शादी को नहीं अटेंड कर पाएगा इस incidence के बाद वो कभी भी cigarette नहीं पी पाया, क्योंकि उससे अपनी बेटी की शादी ना अटेंड करने की pain, cigarette पीने के short term pleasure से बहुत बड़ी लगने लगी दोस्तों, अगर आप भी किसी भी बुरी आदत से निजात पाना चाते हैं, तो उससे होने वाले long term pain को imagine कीजिए ऐसा करने से आपकी आदत बहुत असानी से छूटने लगेगी, क्योंकि हमारा brain सिरफ दो चीज़ों पर respond करता है, एक है pain और दूसरी pleasure और pain से बचने के लिए हमारा brain वो चीज बड़ी असानी से कर लेता है, जो उसके लिए संभव हो इसको और असान करने के लिए अगर आप कोई WhatsApp ग्रूप बना ले, जिसमें आप openly अपने दोस्तों, रिष्टेदारों को एक डिक्लियर कर दें, कि आप इस बुरी आदत से निजात पाना चाहते हैं, और अगले 21 दिन तक एक नया routine फॉलो करेंगे, तो इससे आपकी नई resolutions ब बहुत बहुत चुब का मना हैं